मद्गरात्री यानि 8 नवंबर 2016 की रात्री को 12 बजे से वर्तमान में जारी 500 रुपए और 1000 रुपए के करंसी नौट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे यानि ये मुद्गराएं कानूनन अमान्य होगी 500 और 1000 रुपए के पुरानी नौटों के जरिये लेन देन की व्यवस्ता आज मुद्गरात्री से उपलब्दन नहीं होगी ब्रश्टा चाहिए काले धन और जाली नौट के कारोबार में लिप्त देश विरोधी और समाज विरोधी तत्पों के पास मुझूत 500 रुपए, 1000 रुपए के पुराने नौट अब केवल कागज के एक टुकडे के समान रह जाएंगे ऐसे नागरीक जो संपत्ती, महनत और इमानदारी से कमा रहें उनके हितों की और उनके हक की पूरी रक्षा की जाएगी ध्यान रहें कि 100 रुपए, 50 रुपए, 20 रुपए, 10 रुपए, 5 रुपए, 2 रुपए और एक रुपए का नोट और सभी सिक्के नियमिद हैं और लेन देन के लिए उपयोग हो सकते हैं उस पर कोई रोक नहीं है हमारे या कदम देश में ब्रस्टाचार, काला अधान इवं जाली नोट के खिलाब हम जो लड़ाई लड़ रहे हैं, सामाने नागरिक जो लड़ाई लड़ रहा है, उसको इससे ताकत मिलने वाली है देश वाचियों को कम से कम तक्लिप का सामना करना पड़े, इसके लिए हमने कुछ व्यवस्था की है पांसो और एक हजार रुपे के पुराने नोट, दस नवंबर से लेकर, तीस दिसंबर दो हजार सोला तक आप अपने बैंक या ढाकगर उस ओफिस के खाते में बीना किसी दिल्मा के जमा करवा सकते हैं आपके पांस लगवग पचास दिनों का समय है, अतह नोट जमा करने के लिए आपको अफरा तफ्री करने की कोई आवशक्तान नहीं है आपकी धनरासी आपी की रहेगी, आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है